जहां एक तरफ बिहार में सोनू की खूब चर्चा हो रही है, उसने बिहार के स्कूल और शिक्षकों की दुर्दशा दिखाई है और कहा है कि सरकारी स्कूल में पढ़ाई नहीं होती और सरकारी स्कूल के शिक्षक को तो कुछ आता ही नहीं, उन्हें इंग्लिश तो बिल्कुल भी नहीं आता और वो सरकारी स्कूल में नहीं जाना चाहता, उसकी एडमिशन किसी प्राइवेट स्कूल में करा दी जाए। ये सब कहते ही सोनू से कई नेता मिलने आए और कई बॉलीवुड हस्तियों ने भी उसकी मदद की। लेकिन एक तरफ बिहार में एक ऐसे शिक्षक हैं जो स्कूल में सही सही पढ़ाते ही नहीं बल्कि एक अनोखे अंदाज में पढ़ाते हैं। अब क्या है उनका वो अनोखा अंदाज, हम आपको बताएंगे। उससे पहले नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन ओम प्रकाश के साथ, और आप देख रहे हैं Janta Junction. जमुई के सिकंदरा प्रखंड अंतर्गत उत्क्रमित मध्य विद्यालय कोलन में एक शिक्षक Ranjeet कुमार को पढ़ाते देखकर आपको तारे जमीन पर फिल्म के आमिर खान याद आ जाएंगे। जिस तरह इस फिल्म में रामाशंकर निकुंभ सर क्लास के बच्चों को मनोरंजक तरीके से पढ़ाते दिखे थे, ये फिल्म 2007 में आई थी और इस फिल्म को खूब पसंद भी किया गया था। इस फिल्म में आमिर खान उन बच्चों को जो ठीक से पढ़ या समझ नहीं पाते, उन बच्चों को गाना गाकर और नाच कर पढ़ाते दिखे थे, जो दर्शकों के बीच खूब चर्चा का विषय बना था। और ठीक उसी किरदार को वास्तविक जीवन में उतारते हुए उत्क्रमित मध्य विद्यालय कोलन के शिक्षक Ranjeet कुमार बच्चों को मनोरंजक तरीके से पढ़ाकर शिक्षा दे रहे हैं। वह खेल-खेल में बच्चों को गणित का पाठ पढ़ाते हैं। विद्यालय के बच्चे भी उनके पढ़ाने के तरीके से खुश होकर उनकी पढ़ाई बातों को याद रखते हैं। इस क्रम में वो बच्चे जो मानसिक रूप से थोड़े कमजोर होते हैं या वैसे बच्चे जिन्हें पढ़ने या लिखने में परेशानी होती है, वो भी गाना गाते हुए गाने के माध्यम से सीख जाते हैं। शिक्षक Ranjeet कुमार कविता के माध्यम से अलग-अलग गतिविधि करके बच्चों को शिक्षा देते हैं, जिससे गणित जैसे कठिन विषय भी बच्चे आसानी से सीख लेते हैं। उनके इस शैली से बच्चों के मानसिक विकास के साथ-साथ शारीरिक विकास भी होता है और खेल-खेल में पढ़ाई होने से स्कूल के बच्चे भी काफ़ी खुश रहते हैं और स्कूल में भी उनका मन लगा रहता है, जिससे स्कूल में बच्चों की उपस्थिति भी शत प्रतिशत रहती है। Ranjeet कुमार कड़ी मेहनत और ईमानदारी के साथ कोनन के बच्चों का भविष्य संवार रहे हैं। Ranjeet कुमार का कहना है कि अगर संगीत और खेलकूद जैसी गतिविधि कराकर बच्चों को शिक्षा दी जाए तो वो इसे बोझिल नहीं समझेंगे और उनका उत्साह बना रहेगा। बच्चा किसी भी चीज़ को अच्छी तरह से समझ लेता है और सीख लेता है। स्कूल के बच्चों का कहना है कि Ranjeet सर का क्लास बहुत ही मनोरंजक होता है, हम लोग खेल-खेल में पढ़ाई कर लेते हैं, सर की पढ़ाई हुई चीज़ों को हम लोग जल्दी याद भी कर लेते हैं।
जब वह पढ़ना शुरू करते हैं तो स्कूल से जाने का मन ही नहीं करता। वह स्कूल के सबसे अच्छे शिक्षक हैं। हम लोगों को जब भी पढ़ाई में दिक्कतें आती है तो Ranjeet सर हमारी दिक्कतें तुरंत ठीक कर देते हैं। ये जानकर बड़ी खुशी होती है। जहां नीतीश सरकार, पूरी प्रशासन और पूरी शिक्षा व्यवस्था ठप हो चुकी है, वहां एक शिक्षक ऐसे भी हैं जो पूरी शिद्दत और ईमानदारी के साथ बच्चों को एक अनोखे अंदाज में कविताओं के माध्यम से खेल कूद कर पढ़ाते हैं और शिक्षा को समाज के उस अंतिम पायदान के बच्चे तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। अब आप इस अनूठे और अनोखे शिक्षक के बारे में क्या सोचते हैं, हमें हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आगे की खबरों के लिए देखते रहिए Janta Junction. धन्यवाद।